देश भर में इस बार चने की कीमतें आसमान छू रही है। त्योहारों के सीजन में चना की खपत देश में बढ़ जाती है। जिस रफ्तार के साथ चना की कीमतें महंगी हो रही है, वह रसोई का बजट बिगाड़ रही है। माना जा रहा है कि डॉलर चना में विदेश की मांग मजबूत होने से सरकार अगर आयात शुल्क हटाती है तो चना की कीमत कम हो सकती है। हालांकि इस बारे में अभी तक कोई अपडेट नहीं है, परंतु अगर आयात शुल्क हटाया तो भारतीयों का प्रमुख खान पान चना सस्ता हो जाएगा। दाल दलहनों की कमी के चलते देश में इस समय इनके भाव तेज हो रहे हैं। मौजूदा समय में तुवर दाल दो सौ रुपये प्रति किलो और चना दाल एक सौ रुपये प्रति किलो बिक रही है। मध्य प्रदेश की कई मंडियों में डॉलर चने का भाव इस समय बारह हजार से लेकर चौदह हजार सात सौ रुपये प्रति क्विंटल रह रहा है। जिन किसानों ने अब तक चना की फसल को रोक कर रखा है, उनके चेहरे पर मुस्कान लौटी हुई है। मोटा बोल्ट डॉलर चना कंटेनर के भाव सोलह हजार रुपये प्रति क्विंटल तक पहुंच चुके हैं। मध्य प्रदेश की उज्जैन मंडी में वर्तमान समय के दौरान डॉलर चने की आवक बेहद कम हो रही है। मंडी कारोबारी के पास साउथ राज्यों की तरफ से डिमांड ज्यादा आने के कारण आसपास की मंडियों से माल खरीद कर मांग को पूरा करने का प्रयास किया जा रहा है। देश में पिछले कुछ महीनों में उत्पादन कमजोर रहने के कारण अभी की घरेलू मांग को पूरा करने के लिए डॉलर चना तंजानिया, इंडोनेशिया और कनाडा से अमेरिका चना भारत में पहुंचता है। इस समय देश में मानसून का सीजन चल रहा है। इस दौरान सब्जियों का इस्तेमाल कम हो जाता है। त्योहारों के चलते सब्जियों को छोड़कर दाल दलहन और डॉलर चने का इस्तेमाल बढ़ जाता है। Bureau report, market times TV.